नमश्कार मित्रों जैसियाराम सुप्रभाथ मित्रों आज 26 अक्टूर्वर 2018 दिन शुक्रवार का पंचान और दैनिक राशी फन लेकर प्रस्तुत हुआ हूँ तिथी आज दितिया है जो 20-11 तक रहेगी यानि शाम के 8 बसकर 11 मिनट तक नक्षत आज भरनी है जो प्राते 9 बसकर 3 मिनट तक रहेगा और उसके बाद क्रितिका नक्षत शुरू हो जाएगा करण आज तैतिल है जो प्राते है आट बसकर 51 मिनट तक रहेगा और उसके बाद गर करण शुरू हो जाएगा योग आज व्यतिपात है जो 27-42 तक रहेगा और चंद्रमा आज मेश रासी में रहेगा 14 बचकर 54 मिनट तक अब राशी फल की बात करें तो मेश रासी दीर की कालिक निवेश के लिए दिन अच्छा है परिवार जनों के बीच मन को पसंदिता मिलेगी थोड़ी भावनात्मक उथल पुथल परिशान कर सकती है कार छेत्र में समझ और धैर से काम लें बातचीत वानी पर भी ध्यान और नियंत्रन की आवशकता है दामपत्य जीवन में थोड़ी निराशा की इस्तिती रहेगी अपने स्वास्त के प्रती भी थोड़ी साबधानी रखें शुविता का प्रतिशत है 65 बिशवरासी आज किसी से मन मुटाओ के कारण मूट खराब हो सकता है चोटी चोटी बातों पर ध्यान ज़्यादा न दें बुद्धी और विवेक से काम लें आथिक निवेश में भी जल्द वाजी हान उप्रद हो सकती है आज का दिन मिश्यत फलदाई रहेगा कहीं खुशी तो कहीं तनाओ भी मिल सकते हैं थोड़ा ठका हुआ सा मैसूस करेंगे जीवन साथी और खुद के स्वास्त पर भी ध्यान देने की आवशक्ता होगी तनाओं से दूर रहें रोजगार वा नौकरी में धहर और समस से काम लें शुबता का प्रतिशत रहेगा पचास मितुन राशी आज मित्रों से सयोग मिलेगा उनके संग साथ से आपको खुशी मिलेगी स्वास्त उत्तम रहेगा कार छेत्र में मान सम्मान प्रतिश्ठा मिलेगी लोगों की प्रशंसा के पात्र बनेंगे खर्च पर नियंत्रन रखें अधिक वय की वज़े से जीवन साती से खटपट भी हो सकती है जीवन साती के साथ टकराओ की इस्थिति ना आने दें कहीं निवेश के लिए आज का दिन अच्छा है आर्थिक लाब भी संबब है शुबता का प्रतिशत है सक्तर करक राशी आत्म विश्वास बढ़ा रहेगा मन प्रसन रहेगा स्वास्त की देश्टी से भी आज का दिन उत्तम रहेगा किसी बड़ी योजना और निवेश के प्रति सोच सकते हैं और ये आपके लिए फाइदे की भी इस्थिति रहेगी एकिन थोड़ी साबधानी अवश्य बनाई रखें घर परिवार का भरपूर सयोग मिलेगा आज और दामपत्य जीवन भी उत्तम रहेगा रोजी रोजगार नोक्री व्यवसाई के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा शुबता का प्रतिशत है 85 सिंग राशी आज का दिन मिश्चित फल्दाई कहा जा सकता है किसी पुरानी सवस्या से शुटकारा मिलेगा बित्रों और परिवार से सयोग प्राप्त होगा दामपत्य जीवन वस्वास्त की देश्टी से सामान इस्थिती रहेगी आर्थिक लाब रोजी रोजगार नौप्री ववसाई की देश्टी से दिन अच्छा रहेगा किसी के साथ कोई टकराओ की स्थिती ना आने दें आज खुद के लिए भी वक्त निकालने का दिन है घर परवार बित्रों के साथ अच्छा वक्त गुजरेगा शुबता प्रश्ट है आज सत्तर कन्या राशी आज आपको परिश्रम अदिक करना पड़ेगा थोड़ी मांसे कुलजन भी रह सकती है किसी पुराने पर्चिस से भी आज मुलाकात होगी और यदि आपने कोई धन पहले उधार दिया था किसी को तो उसके मिलने की भी आज संभबना प्रबल है आज किसी साजेदारी वा आर्थिक निवेश को टालें तो बेहतर होगा दामपत्य जीवन अच्छा और खुशाल रहेगा कारचेत्र में भी बहुत सजग और सावधानी रखनी की जरुरत पड़ेगी धन संपत्ती के मामलों में भी बहुत जोखिम नल उठाएं शुबता का प्रिश्चत रहेगा सत्तर मित्रों आगले वीडियो में हम तुला राशी से मीन राशी तक का फल बताएंगे तब तक जैस याराम नमस्कार आपका दिन मंगल मैं हो